तीन एलिमेंट्स है। जब हम कंपेयर करते हैं ए से बी के साथ तो सिर्फ दो ही एलिमेंट सेम दिख रहा है, एक न्यू एलिमेंट यहाँ दिख रहा है। अब बी से सी की तरफ भी पहले यहाँ पे ये एलिमेंट और ये एलिमेंट दिख रहे हैं और ये एक न्यू एलिमेंट, इट मीन्स कि कोई एक न्यू एलिमेंट हर बार ऐड हो रहा है। सबसे पहले हम फिगर का पोजीशन का देखेंगे, क्योंकि एवरी टाइम अभी वो इधर साइड में फिर स्ट्रेट हो रही है इसलिए। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वो यहाँ पे है ए केस में, अब बी में वो यहाँ पे है, राइट। बी में वो स्ट्रेट है, ऐसी है फिगर, पूरी whole figure I am talking, ये पूरा तीनों एलिमेंट्स मिला के एक फिगर जो है वो, तो पहले वो यहाँ पे है, फिर वो एंटी क्लॉकवाइज गई 45 डिग्री बोल सकते हैं हम, फिर नेक्स्ट स्टेप में वो ऐसे आया है, मतलब 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। थर्ड स्टेप में वो इस तरह से मूव हुई है, मतलब 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, और लास्ट स्टेप में इधर आई है 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, ऐसे हो गया। नाउ अब जो आंसर फिगर है वो ऐसे चाहिए हॉरिजॉन्टल, तो सारे आंसर ऑप्शन में वैसे ही है, वो हॉरिजॉन्टल ही आया है। सो ये लॉजिक जो डायरेक्शन का था वो करेक्ट आ गया। नाउ अब उनके पोजीशंस की कौन से एलिमेंट्स कहाँ पे किस तरह से चेंज हो रहे हैं, सो लेट्स फाइंड आउट कि वो किस तरह से चेंज हो रहे हैं। तो क्योंकि पोजीशन के हिसाब से तो हमें कोई ऑप्शन एलिमिनेट नहीं कर पाए हम, अब इसका देखेंगे। अब ये दो एलिमेंट है बी में और ए में सेम है, सिर्फ ये जो यहाँ का कॉर्नर का एरो है वो मिडल में जाता है, मतलब वो एक, एक दूसरे के साथ पोजीशन एक्सचेंज करते हैं, और सेंट्रल वाला एलिमेंट जो है वो कॉर्नर में आ जाता है, और कॉर्नर में आने के बाद में वो स्मॉल हो जाता है, कॉर्नर का एलिमेंट ऊपर जाता है और वो बिग हो जाता है, राइट। अब बी से सी की तरफ देखेंगे तो ये एरो और सी दिख रहा है, इट मीन्स कि एक बार वो इसके साथ चेंज हुआ एक्सचेंज सेंट्रल पोजीशन, फिर अभी वो नेक्स्ट एलिमेंट के साथ एक्सचेंज होंगी और वो सेंट्रल एलिमेंट कॉर्नर में जाता है, कॉर्नर वाला सेंटर में आता है। सो, अब इसके साथ हो गया वन और एरो इसके साथ में, सो इसलिए जो सेंटर का बीच वाला जो एलिमेंट था वो कॉर्नर में जाके छोटा हो गया और जो कॉर्नर में था वो बड़ा हो गया। बस इतना ही एक्सचेंज हो रहा है, पोजीशन एक्सचेंज कर रहे हैं, और जो बीच में मिडल में आता है, सेंटर में आता है, वो बड़ा एलिमेंट हो जाता है, दैट्स इट। अब ये दोनों के साथ में होगा, स्क्वायर बीच में आया, सी कॉर्नर में गया, स्मॉल हो गया। अब इन दोनों के साथ में ट्रायंगल इधर आया है, स्क्वायर इधर आ गया है, स्मॉल और बिग हो गया, जो भी सेंटर में आता है वो बड़ा होता है, दैट्स इट। अब, अब ट्रायंगल हो रहा है, इसमें ट्रायंगल जाएगा कॉर्नर में जो स्मॉल हो जाएगा और एस जो है वो सेंटर में आके बड़ा हो जाएगा। अब एस सेंटर में इस केस में भी हो रहा है, इस केस में भी, इस केस में भी हो रहा है। ना ओनली द थिंग इज कि ये जो ट्रायंगल है एक साइड में वो इधर आया है और इस आंसर ऑप्शन में वो इस साइड में आया, लेकिन इस ऑप्शन में वो वहां पे आया। सो वो पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये फिगर जो है, आंसर फिगर जो आएगी हमारी वो इस तरह से आएगी, राइट। सो ये ट्रायंगल जो है वो लेफ्ट कॉर्नर में जाएगा और एस जो है वो मिडल में आएगा, और यहाँ पे एक न्यू एलिमेंट चाहिए, तो इसलिए ये पॉसिबल नहीं हो सकता है, न्यू एलिमेंट हमें मिलना चाहिए, वो पॉसिबल नहीं है। सो, इसलिए आंसर ऑप्शन फोर पॉसिबल होगा क्योंकि ट्रायंगल हमें यही चाहिए, एस जो यही चाहिए और एक ये न्यू एलिमेंट चाहिए जो मिल रहा है हमें, इसलिए answer option five is correct. Answer option four is five is also not possible, one is also not possible.
चारों एलिमेंट जो है वो डायरेक्शन भी चेंज कर रहे हैं और पोजीशन भी चेंज कर रहे हैं। सो एज हम ऑलवेज ऐसे ही सॉल्व करते हैं कि पहले उनका पोजीशन फिक्स करते हैं and then direction. So let's find out, पहले उनका हम पोजीशन चेक करेंगे कि किस तरह से मूव रहा है। सो, इसके लिए ऑब्वियसली चार एलिमेंट्स है, अलग-अलग डायरेक्शन में जा रहे हैं, so it very, it is very difficult to find out orally कि कैसे हो सकता है। सो कंपैरिजन करना पड़ेगा। सो ए फिगर में जो ये फर्स्ट एलिमेंट है और एलिमेंट वाइज ही देखेंगे हम, ये फर्स्ट एलिमेंट जो है वो फर्स्ट पोजीशन का थर्ड पोजीशन पे जाता है। अगर नंबरिंग किया जाए तो फर्स्ट पोजीशन का यहाँ पे वो थर्ड पोजीशन पे आया, राइट। सो फर्स्ट पोजीशन का थर्ड पे गया है एंड थर्ड पोजीशन पे क्या है यहाँ पे जो एक सी शेप का है, राइट, जो सी शेप का है वो फर्स्ट पोजीशन पे है। राइट नाउ हम उसका डायरेक्शन नहीं चेक कर रहे हैं, राइट, उसका डायरेक्शन नहीं चेक करेंगे हम, इस सिर्फ डि-, उनका पोजीशन चेंज कर, चेक करेंगे। सो फर्स्ट का थर्ड पे एक्सचेंज हो रहा है पोजीशन दोनों का एक दूसरों के साथ। नाउ सेकंड, सेकंड का ऑब्वियसली फोर्थ के साथ पोजीशन एक्सचेंज हो रहा है, दिख रहा है हमें फर्स्ट का फोर्थ के साथ एक्सचेंज हो रहा है, ये यहाँ पे सेकंड पे आया है, फोर्थ पे गया है, राइट। सो इस तरह से वो पोजीशन एक्सचेंज हुआ है। Now let's see B C में कैसे हो रहा है। ये फर्स्ट एलिमेंट जो है वो गया है फोर्थ पोजीशन पे और ये सेकंड ट्रायंगल जो है वो फर्स्ट पे आया है, ये हाफ एरो जो है वो सेकंड पे है। सो इट मीन्स वो इस तरह से लेफ्ट की तरफ जा रहे हैं, सारे एलिमेंट लेफ्ट की तरफ जा रहे हैं और जब यहाँ पे टॉप पे जो है वो लास्ट में जाता है, ऐसे आया है पैटर्न। तो डिफरेंट पैटर्न है देन फर्स्ट केस। अब सी और डी में देखते हैं कैसे हो रहा है। फर्स्ट जो ट्रायंगल है वो थर्ड प्लेस पे आया है और थर्ड प्लेस का जो है फर्स्ट प्लेस का थर्ड प्लेस पे जाना चाहिए और थर्ड प्लेस का जो है एच शेप का और ऊपर एक सर्कल है वो फर्स्ट प्लेस पे आया। It mean same as first pattern, first का थर्ड के साथ एक्सचेंज होता है, सेकंड का फोर्थ के साथ भी एक्सचेंज होना चाहिए, सेकंड का फोर्थ के साथ, सेकंड का फोर्थ के साथ एक्सचेंज होना चाहिए। तो ये सेकंड आ गया, हाफ एरो फोर्थ पे गया है, राइट। सो सेकंड का फोर्थ के साथ एक्सचेंज हुआ है इस केस में ऐसे, राइट। सो ये आ गया सेम एज फर्स्ट पैटर्न, ये फर्स्ट और ये भी फर्स्ट पैटर्न बोल सकते हैं और ये सेकंड, राइट। अब डी टू ई में फर्स्ट आना चाहिए, ये आ गया first. Now D to E में let's check, sorry D to E में सेकंड आना चाहिए और ई टू आंसर में फिर से फर्स्ट पैटर्न आना चाहिए हमारा। So let's find out first of all D to E में सेकंड पैटर्न आता है या नहीं। ये जो हाफ एरो है वो थर्ड पोजीशन पे, ट्रायंगल सेकंड पोजीशन पे, सी जो शेप है फर्स्ट पोजीशन पे और ये एच शेप का जो है विद सर्कल वो गया है फर्स्ट पोजीशन। यस, वैसे ही हुआ है, सारे एलिमेंट्स इस तरह पे जा रहे हैं, इस तरह से, इस तरह से, और फर्स्ट का लास्ट में जाता है और ये second pattern. Now E two answer में हमारा फर्स्ट पैटर्न आना चाहिए, राइट। ये फर्स्ट पैटर्न जिसमें पोजीशंस एक्सचेंज हो रही है। सो फर्स्ट केस का जाना चाहिए थर्ड प्लेस पे, मतलब सी पे, और सी जो हाफ एरो है वो फर्स्ट प्लेस पे। सो हाफ एरो मोस्टली सारे प्लेसेस पे वही दिख रहा है, सो हो सकता है। सो और ट्रायंगल जो जाना चाहिए फोर्थ पोजीशन पे और सर्कल जो आना चाहिए सेकंड पोजीशन पे। सो ये ट्रायंगल फोर्थ पोजीशन पे, यहाँ पे भी ऐसे ही दिख रहा है, यहाँ पे भी ऐसे। सो आंसर ऑप्शंस जो है वो सारों की पोजीशन सेम ही है, सेम ही है। सो ओनली अब हमें डायरेक्शन से उसको सॉर्ट करना पड़ेगा। सो लेट्स फाइंड आउट। सबसे पहले फर्स्ट वाला एलिमेंट देखेंगे, ये वाला जो फर्स्ट केस में हमें यहाँ दिख रहा है, राइट। और सेकेंड केस में वो दिख रहा है कुछ इस तरह से, इस तरह से। जो फर्स्ट में यहाँ पे है, सेकेंड में ऐसा दिख रहा है, तो वो किस तरह से उसका पोजीशन रोटेशन हो रहा है और उसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है। लेट्स सी, अगर मुझे ऐसा है और ऐसा फिगर मुझे तभी मिल सकता अगर मैंने मिरर इमेज किया तो। इट मींस फर्स्ट एलिमेंट का मिरर इमेज हो रहा है, first of all mirror image, और जो सी फिगर मिला है मुझे, राइट, वो मुझे कुछ इस तरह से मिला है। सो ये कब मिल सकता है, जब मैंने वाटर इमेज किया तो, राइट, पहले फर्स्ट मिरर इमेज फिर वाटर इमेज। अब सी ए हो गया ए टू बी में मिरर, बी टू सी में वाटर, सी टू डी में देखते हैं क्या होता है। सी टू डी में कुछ इस तरह से फिगर थी मेरी सी फिगर में, और डी में मुझे इस तरह से मिलती है, मतलब ये मिरर इमेज हो गया। सो फिर से मिरर इमेज आया। नाउ डी टू ई में वाटर इमेज अगर आ जाता है तो इट मीन्स कि ये सेम हमारा पैटर्न फॉलो हो रहा है, मिरर इमेज वाटर इमेज इस तरह से। So let's see, D to E में ये फिगर था, ये वाला फिगर, और ई में मुझे वो कुछ इस तरह से मिला, मतलब जो स्टार्ट में था वैसे ही आ गया। सो इस तरह से वो रोटेट हो रहा है, मिरर इमेज वाटर इमेज, फिर मिरर इमेज, फिर वाटर इमेज, अब लास्ट में आ जाएगा इसका वाटर इमेज, तो अब मुझे मिला वो ई केस में, राइट। सो यहाँ पे वाटर इमेज जब करेंगे तो ई में मिला हमें, जो फर्स्ट केस में वाटर इमेज जैसा था वैसे ही मिला। नाउ ई से अब जाना चाहिए मिरर इमेज। सो अगर एरो ऐसा है तो उसका water image, sorry mirror image ऐसे आना चाहिए। सो, ऐसा वाला एरो फर्स्ट केस में तो पॉसिबल नहीं है, सेकंड हो सकता है, थर्ड हो सकता है, फोर्थ, फिफ्थ, बाकी सारे ऑप्शंस में है। सो इट मींस कि हमें जो फाइनल पोजीशन मिलेगा ऑफ एरो वो इस तरह से रहने वाला है और वो फर्स्ट प्लेस पे रहने वाला है, ऑफ कोर्स फर्स्ट प्लेस पे। सो लेट्स फाइंड आउट कि बाकी के सब एलिमेंट से हम किस तरह से एलिमिनेट कर पाते हैं। नाउ सेकेंड वाला element, let's see, second element first figure में मुझे वो इस तरह से दिखता है, यहाँ पे first element, sorry second element. Now second case में वो अगर यहाँ मिरर इमेज रखा जाए तो मुझे इस तरह से मिलेगा। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने मिरर इमेज किया उसका। नाउ देन थर्ड फिगर में वो मुझे इस तरह से, सी फिगर में मुझे यहाँ मिलता है इस तरह से शेप। सो ये तभी पॉसिबल है अगर इसका मैंने 180 डिग्री से उसको मूव किया मैंने पूरी तरह 180 डिग्री। सो इस तरह से कुछ शेप मिलेगा जब 180 डिग्री से मूव किया जाएगा। नाउ अब 180 डिग्री से मूव करने के बाद में नेक्स्ट जो फिगर है फोर्थ वो इस तरह से मिल रही है। सेकेंड स्टेप में ए टू बी में हमने मिरर किया, बी टू सी में हमने उसको 180 डिग्री से मूव किया। नाउ सी टू डी में वो कुछ इस तरह से मिलती है, मतलब फिर से अगर मिरर इमेज किया जाए तो यहाँ पे सी टू डी में फिर से मिरर इमेज हुआ है, राइट। सो ये मिरर इमेज हो गया। नाउ अब फोर्थ टू फिफ्थ तब मिलता है जब 180 डिग्री मूव किया जाता है। सो ये पैटर्न कुछ इस तरह से मिरर 180 मिरर 180 इस तरह से हो रहा है। सो ऑब्वियसली अब फिफ्थ से मेरी आंसर की तरफ, मतलब ई से आंसर की तरफ कुछ इस तरह से होगा। ई से आंसर, ये हम लोग ए बी सी डी देते हैं 1 2 3 की बजाय। सो ये A B C D E, so E से आंसर की तरफ मिरर इमेज आना चाहिए। अगर मुझे इस तरह से फिगर मिला है मेरा last figure, so mirror image जो है इसका एग्जैक्टली इसके अपोजिट आना चाहिए, राइट, इस तरह से।
ये ऐसा, और इसका मिरर इमेज ये ऐसा था। सो, इसलिए आंसर इस तरह से कुछ आना चाहिए, राइट। सो लेट्स सी कि क्या मिलता है इसका आंसर। ऑप्शंस में तो मोस्टली सेम ही है सारे। सो हम लोग वापस नेक्स्ट एलिमेंट देखेंगे फिर से। ये आ गया थर्ड एलिमेंट, नेक्स्ट फिगर में वो उल्टा है, मतलब वो डाउन साइड में ही है। पहले वो इस तरह से रहता है, फर्स्ट ए फिगर में वो इस तरह से है, बी फिगर में वो नीचे ही है, बस उसने वहीं के वहीं उसका मिरर इमेज किया, ऐसा बोल सकते हैं आप, या वो 180 डिग्री से मूव हुआ, कुछ भी आप बोल सकते हो। सो, नीचे ही है, बस नीचे का फिगर जो है वो उसने इन्वर्ट किया है। नाउ सी फिगर में, सी फिगर में हमें वो ऊपर के साइड में मिलता है, यहाँ पे इस तरह से, इस तरह से exactly 180 degree of this figure, 180 degree of this figure हमें, हमें सी में मिलता है, राइट। ये मिल गया ए फिगर, ये हो गई बी फिगर, ये हो गई सी फिगर, और डी फिगर में वो ऊपर ही रहता है। डी फिगर में वी कैन सी यहाँ पे ऊपर ही है, लेकिन इसका जो उसने यहाँ पे मिरर इमेज किया है, राइट, इस तरह से। नाउ अब मिरर इमेज या 180 डिग्री से भी रोटेट करेंगे तो वैसे ही मिलेगा इस केस में। नाउ ई फिगर में डी से ई की तरफ, ई फिगर में वो ऊपर ही है, सॉरी अभी वो नीचे आया है, नीचे आया है और इस तरह से आया, मतलब यहाँ से अगेन उसको 180 डिग्री से मूव किया गया है तो इस तरह से आया। अब जो ई आंसर फिगर रहनी चाहिए वो कुछ इस तरह से रहनी चाहिए कि वो नीचे ही रहना चाहिए, सिर्फ उसका डायरेक्शन कुछ इस तरह से होना चाहिए, वन एट, उसको, मिरर इमेज हो जानी चाहिए उसकी इस तरह से। सो वो नीचे ही आना चाहिए, लेकिन इस तरह से। आंसर 5 पॉसिबल नहीं है, 1 पहले ही क्रॉस आउट हो चुका था, सो 3 हो सकता है, 4 हो सकता है, 2 3 4 हो सकता है, लेकिन हमको आंसर फिगर जो सेकेंड एलिमेंट का मिला था वो इस तरह से, तो 2 भी पॉसिबल नहीं, इधर 3 और 4 पॉसिबल हो सकता है। ना लास्ट एलिमेंट ये ट्रायंगल है, ए फिगर में वो कुछ इस तरह से है, बी फिगर में वो नीचे ही है, बस वो ट्रायंगल जो है वो रोटेट हो जाता है। ये पहले पॉइंटेड फिगर ऊपर उसको अटैच है, नाउ ये, अ, अदर साइड है। अब सी फिगर में वो ट्रायंगल ऊपर गया है और कुछ इस तरह, मतलब सेम ये फिगर को रोटेट किया गया है 180 डिग्री से तो वो ऊपर गया इस तरह से। नाउ डी फिगर में वो ट्रायंगल उल्टा हो गया है, राइट। डी फिगर में हमें दिख रहा है उसका पॉइंटेड पार्ट यहाँ पे, यहाँ पे पहले साइड्स उसको अटैच थी, नाउ ये पॉइंटेड फिगर आ गई है। नेक्स्ट अब इट मीन्स कि स्टार्टिंग के जैसे ये थर्ड फोर्थ एलिमेंट जिस तरह से हो रहा था, थर्ड एलिमेंट उसी तरह फोर्थ एलिमेंट का हो रहा है। अब ये दोनों ऊपर साइड में है तो डी फिगर में वो नीचे आना चाहिए, आया है क्योंकि इसको 180 डिग्री से रोटेट किया गया है, इसलिए यहाँ पे पॉइंटेड पार्ट यहीं पे रहेगा और ये नीचे आया है। अब नीचे ही रहना चाहिए, सिर्फ उसके साइड्स कनेक्टेड रहे। सो आंसर फिगर में एरो इस तरह से आना चाहिए। कौन से ऑप्शन में पॉसिबल है, लेट्स सी। फोर्थ में पॉसिबल नहीं, आंसर ऑप्शन 3 में ही पॉसिबल है, इसलिए answer option 3 is correct.
Very easy question. इस टाइम के हमने बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किए, उसी लॉजिक पे है। ए से बी के साथ कंपेयर करते हैं तब सिर्फ एक एलिमेंट अलग दिखता है और न्यू एक एलिमेंट ऐड ऑन होता है। सो हमको बस एक वो निकालना है वो पैटर्न किस तरह से मूव हो रहा है। जैसे ये यहाँ का सेमी सर्कल ऊपर जा रहा है, यहाँ का सेमी सर्कल ऊपर, क्वेश्चन मार्क इधर आ रहा है ये कॉर्नर में, और सर्कल जो है वो यहाँ जा रहा है और यहाँ एक न्यू एलिमेंट आ रहा है। That's it. ये एक पैटर्न हमें मिला। Now next pattern we have to find out B to C में कि कैसे हो रहा है। ये यहाँ से यहाँ आता है एलिमेंट, सेमी सर्कल, टी यहाँ जा रहा है, सर्कल यहाँ आ रहा है और यहाँ पे एक न्यू एलिमेंट आ रहा है। मतलब न्यू एलिमेंट का डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज की तरफ दिख रहा है। Now let's find out. अब न्यू एलिमेंट जो है यहाँ आना चाहिए, सो हमारा ये जो अजम्पशन है वो करेक्ट रहेगा। सो सी टू डी में देख रहे हैं हम, तो ये जो टी है ये यहाँ जा रहा है और साथ ही साथ ये जो एलिमेंट है मतलब रिमेनिंग थ्री वो क्लॉकवाइज मूव हो रहा है। सो इसलिए टी जो है वो यहाँ गया सी टू डी में, ये ओवल ब्लैक शेप जो है वो यहाँ पे आया है और सेमी सर्कल ऊपर गया है, करेक्ट है। It means अब डी टू ई में न्यू एलिमेंट यहाँ पे आना चाहिए और ये जो रिमेनिंग एलिमेंट्स है सारे ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव होने चाहिए। उसी तरह अब ई टू आंसर में जो है वो न्यू एलिमेंट जो है वो इधर आना चाहिए। सॉरी, हम लोग एंटी क्लॉकवाइज न्यू एलिमेंट जो है वो एंटी क्लॉकवाइज ऐड होता है, सो इसलिए न्यू एलिमेंट जो है वो यहाँ आना चाहिए और ये रिमेनिंग एलिमेंट इस तरह से क्लॉकवाइज मूव होने चाहिए, राइट। इधर नहीं आता है, ये इधर जाता है। Now let's see, Oval जो है वो सबसे पहले तो न्यू एलिमेंट यहाँ पे मिलना चाहिए, तो कौन से फिगर में पॉसिबल हो सकता है? Let's see, इसमें पॉसिबल हो सकता है क्योंकि वी ये उल्टा भी नहीं, यस उल्टा भी आ चुका है, यहाँ पे भी है, सो न्यू एलिमेंट तो यहाँ नहीं पॉसिबल होगा, सो ये आंसर नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता है। Square can be possible, triangle possible नहीं है क्योंकि ऑलरेडी आ चुका है, टी भी पॉसिबल है। सो न्यू एलिमेंट के हिसाब से ही वो हमारा बाकी एलिमिनेट हो गए, तो आंसर ये आ जाएगा। Now and the remaining C जो है यहाँ जाना चाहिए, सी यहाँ पे आ गया है, ओवल यहाँ पे आना चाहिए, यस आ गया, और ट्रायंगल उल्टा भी जो है वो यहाँ हुआ है, तो सारे एलिमेंट्स बाकी के सेम वैसे ही मूव हो रहे हैं क्लॉकवाइज और न्यू एलिमेंट नीचे आया है। So answer option three is correct. Very easy question. We will start with this centre. ये जो सेंटर का एलिमेंट है उससे देखते हैं कैसे मूव हो रहा है। फर्स्ट ऑफ ऑल वो ए फिगर में इस तरह से है, ये डायरेक्शन में ए फिगर में, बी फिगर में वो ऐसे हो जाता है इस तरह डायरेक्शन में। फिर नेक्स्ट फिगर में दिस डायरेक्शन सी, मतलब ये 45 डिग्री से मूव हो रहा है, अभी वो 90 डिग्री से मूव हो रहा है और ये सारा एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट हो रहा है, एंटी क्लॉकवाइज चल रहा है। नाउ सी से डी की तरफ, सी में यहाँ पे है, डी में वो 45 डिग्री। सो पैटर्न है आई थिंक कि 45 90 45 90, let's see. Now next 90, so next आ गया यहाँ पे, ये हो गया था डी और ये हो गया ई, सो ये हो गया 90। नाउ नेक्स्ट एलिमेंट जो है वो 45 डिग्री वाला रहेगा, मतलब हमारा आंसर जो है, सो एरो जो है सेंटर, सिर्फ हम अभी एरो का देख रहे हैं, राइट, एरो का ही देख रहे हैं, तो एरो जो है वो नेक्स्ट हमें ऐसे मिलना चाहिए फिगर में। सो ये वन टू फिगर में पॉसिबल है, थ्री में नहीं, फोर में नहीं, फोर फाइव भी हो सकता है, राइट। सो ये हो गया सेंट्रल एलिमेंट का। नाउ उसके बाहर जो एलिमेंट है ये ट्रायंगल, राइट, ये ट्रायंगल, बिगर ट्रायंगल ये वाला, सेम ट्रायंगल हमें डी फिगर में दिख रहा है राइट बस उसका मिरर इमेज है। अगर मिरर यहाँ रखा जाए तो डी फिगर जैसा मिरर इमेज मिलेगा। और सिमिलरली जब बी को ई के साथ कंपेयर करते हैं, दोनों का सेम शेप है, सिर्फ़ यहाँ पे हम लोग मिरर रखेंगे तो हमें सेम ऐसा ई शेप का मिलेगा। इट मीन्स अब सी का जो भी रहेगा वो हमारा आंसर फिगर का सेकेंड नंबर का एलिमेंट रहेगा राइट सो इसका मिरर इमेज निकालेंगे हम लोग तो हमें कुछ इस तरह से टू में भी दिख रहा है थ्री में फाइव में दिख रहा है, इस तरह से ये तीनों हो सकते हैं, उसमें से थ्री फोर हमारा पॉसिबल नहीं है। सो एक तो वन तो पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि हेक्सागोन तो आने ही नहीं वाला है पेंटागोन ही आने वाला है राइट सो टू भी हो सकता है या फिर फाइव भी हो सकता है। और क्यों फाइनल शेप हम लोगों का इस तरह से आएगा, ये जो मिडल वाला है पोर्शन उसका pentagon facing this side so ये हो गया पेंटागोन और उसके अंदर का एरो कुछ इस तरह से आया था हमारा। नाउ नेक्स्ट नेक्स्ट है now we will see this ये जो स्मॉल ब्लैक डॉट दिख रहा है हम लोगों को, ये ब्लैक ब्लैक डॉट किस तरह से मूव हो रहा है we will compare with A to B क्योंकि हर एक एलिमेंट को अलग अलग कंपेयर करके ही हम लोगों को आंसर निकाल सकते हैं, इसीलिए वो ज़्यादा इजी हो गया, इसलिए हम लोगों ने उस तरह से सॉल्व किया। नाउ सर्कल ये सर्कल यहाँ पे है, फिर नेक्स्ट पोजीशन में वो यहाँ जाता है और ब्लैक डॉट जो है वो ऊपर जाता है। अब नेक्स्ट केस में जब बी टू सी कंपेयर करते हैं तो ये व्हाइट डॉट यहाँ पे गया, ये ब्लैक डॉट यहाँ पे आया, मतलब वो एक दूसरों के साथ पोजीशन एक्सचेंज कर रहे हैं, राइट। अब नेक्स्ट केस में व्हाइट यहाँ का व्हाइट यहाँ पे आ गया, ब्लैक यहाँ पे आ गया, मतलब वो मूव एंटी क्लॉकवाइज हो रहे हैं एक स्टेप में, और एक स्टेप में वो एक दूसरों के साथ पोजीशन एक्सचेंज कर रहे हैं। जैसे सी टू डी में वो एक दूसरों के साथ position exchange, C to D में पहले सी टू डी में वो यहाँ पे से मूव हो जाएँगे, व्हाइट वाला व्हाइट वाला डॉट जो है वो यहाँ आ जाएगा और ब्लैक डॉट जो है वो यहाँ आ जाएगा, एंड फिर डी टू ई में वो एक दूसरों के साथ पोजीशन एक्सचेंज करेंगे। अब ई टू पोजीशन एक्सचेंज करने के बाद में अब ये नेक्स्ट स्टेप में ये आगे मूव होंगे, सो आगे मूव होंगे उसके लिए यहाँ पे आ जाएगा white dot and black dot यहाँ पे आ जाएगा, राइट। सो ये आ जाएगा व्हाइट डॉट और ये आ जाएगा black dot. Now let's see, ये ब्लैक डॉट था हमारा और यहाँ पे व्हाइट डॉट और pentagon. It is not clear, uh, clearly visible in the earliest uh, figure, so that's why I'm drawing here कि ये वाला ऐसा शेप आ जाएगा कुछ, ये हमारा, और एरो इस तरह से आया था और ये व्हाइट और ये ब्लैक डॉट। नाउ ये हो गए व्हाइट डॉट ब्लैक डॉट भी और सारे फिगर्स भी हो गए। So it means let's find out कि कौन सा आंसर ऑप्शन टू या फाइव कौन सा पॉसिबल हो सकता है। व्हाइट डॉट हमें आगे चाहिए, इस केस में ब्लैक डॉट आगे है तो व्हाइट डॉट पीछे है। सिर्फ आंसर ऑप्शन फाइव में है व्हाइट डॉट आगे और ब्लैक डॉट पीछे, बाकी सारे तीनों दोनों एलिमेंट सेम है, इसलिए answer option five is correct.
वेरी इजी क्वेश्चन जैसे हमने अभी तक के बहुत सारे इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व किए। जब हम ए और बी को कंपेयर करते हैं तो कोई एक न्यू एलिमेंट दिखता है, बाकी तीन एलिमेंट कुछ अलग डायरेक्शन में मूव हो रहे हैं। सो लेट्स फाइंड आउट ये सी जो है यहाँ से सेंटर में गया है, यहाँ का सी सेंटर में मून ऊपर गया है एस जो है वो इस डायरेक्शन में आया है एंड दिस पी तो रिप्लेस हुआ है सो ये ओवल शेप जो है यहाँ पे आया है और यहाँ का पी वहाँ गया ऐसे बोल सकते हैं और यहाँ पे एक न्यू न्यू एलिमेंट आया है राइट सो ये तीन एलिमेंट इस तरह से क्लॉकवाइज मूव हो रहे हैं और यहाँ से एलिमेंट यहाँ जा रहा है और यहाँ पे एक न्यू यहाँ का एलिमेंट यहाँ जाने के बाद में एक न्यू एलिमेंट आ रहा है उसकी जगह पे। Now let's see B to C में कैसे हो रहा है। बी टू सी में अब ये मून शेप जो है, ये ऊपर से नीचे आया है सी दिस वे गया है arrow this way and this S जो है वो इसके साथ एक्सचेंज होके, इसके साथ एक्सचेंज होके और यहाँ पे न्यू एलिमेंट आया राइट सो अब ये पहले न्यू एलिमेंट ये यहाँ था, अब न्यू एलिमेंट इस यहाँ पे जगह पे नीचे आया है। तो इट मीन्स वो लोग जो न्यू एलिमेंट है वो क्लॉकवाइज जा रहा है राइट सो अब नेक्स्ट न्यू एलिमेंट जब वो यहाँ आना चाहिए, उसके बाद न्यू एलिमेंट यहाँ आना चाहिए। सो आंसर फिगर में जो न्यू एलिमेंट है वो यहाँ आना चाहिए। लेट्स सी सेम पैटर्न मिलता है नहीं या नहीं। नाउ सी टू डी में ये एरो जो एरो है वो नेक्स्ट फिगर में सी टू डी में एरो तो नहीं है। सो, बाकी के एलिमेंट देखते हैं कैसे मूव हो रहे हैं। सो, ये जो मून है वो नीचे आया है दिस वे राइट और दिस टी टी और वाई शेप आप बोल सकते हो ये वाई शेप नेक्स्ट फिगर में गया है राइट ये मून नीचे वाई शेप इस डायरेक्शन में एंड देन ओवल जो है वो नीचे आया है एंड ओवल नीचे आने के बाद में यहाँ पे एक न्यू एलिमेंट आया right oval sorry C to D में ओवल ऊपर की तरफ़ जाता है और यहाँ पे नहीं मतलब ये दोनों एक दूसरों के साथ पोजीशन एक्सचेंज करते हैं और न्यू एलिमेंट आता है। और ये सी जो है ये इट मीन्स कि ये जब भी न्यू एलिमेंट आता है वो नेक्स्ट उसके पोजीशन एक्सचेंज कर और बचे हुए जो भी एलिमेंट्स है वो सारे क्लॉकवाइज मूव हो रहे हैं right sorry anti clockwise move हो रहे हैं। इस इस डायरेक्शन में भी एंटी क्लॉकवाइज इसमें भी एंटी क्लॉकवाइज अब जब न्यू एलिमेंट यहाँ आएगा सो, इसके बाद में ये तीन एलिमेंट जो है वो एंटी क्लॉकवाइज मूव होने एंटी क्लॉकवाइज मूव होने चाहिए और ये वाला जो है उसके साथ पोजीशन एक्सचेंज करना चाहिए। Let's see D to E में क्या होता है। नाउ दिस स्क्वायर इधर आता है यस यहाँ का एलिमेंट जो है वो नीचे जा रहा है हमें दिख रहा है राइट right? यहाँ का एलिमेंट नीचे जा रहा है। Now and then square moon जो है वो ऊपर है मून ऊपर है and C this direction okay so सारे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव हो रहे हैं एंड यहाँ का एलिमेंट जो है वाई जो शेप है इसके साथ एक्सचेंज हुआ है और इसकी जगह पे एक न्यू एलिमेंट ट्रायंगल आया है। सो, वैसे हो रहा है। सो इट मीन्स अब ये जो है हमारा आंसर फिगर का एलिमेंट जो है यहाँ पे आना चाहिए। अगर सपोज़ ये यहाँ पे न्यू एलिमेंट आना चाहिए राइट राइट हैंड साइड में और बाकी के जो एलिमेंट्स है वो एक दूसरों के साथ में पोजीशन एक्सचेंज मतलब जैसे ये हमें फ़र्स्ट में मिला था सेम न्यू एलिमेंट यहाँ पे था तो ये जो तीनों एलिमेंट है वो तीनों एलिमेंट एक दूसरों के साथ में एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में पोजीशन और यहाँ का एलिमेंट इसके साथ पोजीशन एक्सचेंज करेगा। तो इट मीन्स ये जो स्क्वायर है ये यहाँ जाएगा और ये ओवल जो है यहाँ पे आएगा, मतलब ओवल नीचे आएगा, पाँचों फिगर में ओवल नीचे ही है और यहाँ पे न्यू एलिमेंट आना चाहिए यहाँ पे। सो सेमी सर्कल भी हो सकता है, ये एरो जो हाफ एरो है वो भी हो सकता है, रेक्टेंगल नहीं हो सकता है क्योंकि रेक्टेंगल ऑलरेडी आ चुका है, पी भी ऑलरेडी आ चुका है और यहाँ पे भी पी ऑलरेडी, सो इधर वन और टू पॉसिबल है। नाउ ये दोनों एक्सचेंज हो गए। अब ये जो है ओवल शेप जो वो यहाँ जाना चाहिए, राइट, सॉरी ओवल शेप इसके साथ एक्सचेंज हुआ है, रिमेनिंग मून ऊपर जाना चाहिए, मून शेप हमें ऊपर जाते हुए दिखना चाहिए यहाँ पे ऊपर डायरेक्शन में। सो ये वन में तो पॉसिबल नहीं है, सिर्फ टू में पॉसिबल है। एंड ट्रायंगल नीचे आना चाहिए और सी सेंटर में जाना चाहिए, तो वो हो रहा है, इसलिए answer option two is correct. Question number six में एक ही एलिमेंट दिख रहा है हमें, दो एलिमेंट है, एक शेप है काइट शेप और उसमें उसको शेडेड किया है और एक एक बार टाइप है, राइट, विथ टू डायरेक्शंस में। सो, अब पहले उसका देखते हैं, ये वाला जो शेप है ये शेप पहले अपवर्ड है, इस सेकेंड केस में भी अपवर्ड है। फिर इसको अगर हम लोग 90 डिग्री अगर रोटेट करेंगे 90 डिग्री क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो कुछ वो इस तरह से मिलेगा। फिर नेक्स्ट स्टेप में भी वैसा ही है, फिर से हम इसे 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज में मूव करेंगे तो ऐसा, सो नेक्स्ट जो हमारा आंसर फिगर रहना चाहिए वो भी इसी तरह से रहना चाहिए, इसलिए ये तो पॉसिबल नहीं है और फिफ्थ भी पॉसिबल नहीं है, राइट। ये हो गया इस केस का। नाउ दिस काइट शेप, इसका शेडेड पोर्शन इधर है। नाउ अब ए और बी में हम देख सक रहे हैं कि दोनों वर्टिकल पोजीशन में है, सी और डी में हॉरिजॉन्टल है, ई में वर्टिकल है, तो हमारे आंसर में भी वर्टिकल ही आना चाहिए। सो वैसे टू तो वैसे भी एलिमिनेट हो चुका था, बाकी सारे ऑप्शंस में वर्टिकल ही है। नाउ अब ए का अगर मैंने इसे 180 डिग्री में मूव किया ए फिगर को, तो मुझे एग्जैक्टली जो बी फिगर है वैसे मिलेगी। अगर मैंने ये पॉइंट को 180 डिग्री से मूव किया, सो ये ब्लैक पोर्शन ये साइड में आ जाएगा, ये पॉइंट जो है वो नीचे जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा, राइट। सो एग्जैक्टली वन ऐसे बी फिगर जैसा मुझे मिलेगा जब मैं इसे 180 डिग्री से मूव करूँगी, राइट। नाउ अब ए से अब हम इस एग्जाम्पल में अगर हमने बी से सी के साथ कंपेयर किया कि किस तरह से मूव हो रही है, it is very difficult, you can apply, कोई दूसरा आपको लॉजिक मिलता है, या फिर ऐसा भी बोल सकते हो आप कि बी को 90 डिग्री क्लॉकवाइज मूव किया तो मुझे सी मिल रहा है। लेट्स सी कि अगर इस तरह से होता है, जैसे इसको भी डी फिगर को अगर मैंने 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घुमाया तो मुझे मिलता है, यस। सो इसे भी 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घुमाया तो मुझे ये मिला। नाइन, इसे भी हम मैंने अगर 90 मिडल वाले पोर्शन को 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज अगर मैंने घुमाया तो इस तरह से मुझे मिल रहा है इसका आंसर, राइट, ई का। सो ई से हमें आंसर की तरफ, लेकिन हमें ये दोनों सेम डायरेक्शन में मिलना चाहिए, राइट, ये हमें सेम डायरेक्शन के मिलना चाहिए। So how can it be possible, क्योंकि ई जो हमें आंसर, आंसर जो निकालना है, जब हम इसे सिर्फ़ बी से सी की तरफ़ ये आंसर मिल रहा था कि हमें इसे 90 डिग्री क्लॉकवाइज अगर घुमाते हैं तो हमें ये मिल रहा था। डी से सी से डी की तरफ़ 180 डिग्री ही मूव करेंगे तो ही मिलेगा सेम इसी तरह 180 डिग्री। अब डी से ई की तरफ़ इसे हमें, हम फिर से अगर 90 डिग्री क्लॉकवाइज अगर घुमाए तो मिलता है, राइट। अब ई से आंसर की तरफ़ हमें अभी इसे इसे 180 डिग्री से मूव करना पड़ेगा। सो 180 डिग्री से मूव मतलब ये पूरा पोर, ये पोर्शन ऊपर चला जाएगा और ब्लैक साइड जो आएगा वो इस साइड में आएगा। इसलिए आंसर ऑप्शन थ्री सेम वैसा ही मिलता है। जब इसे मैं 180 डिग्री से मूव करती हूँ तो ये ऊपर पोर्शन में ऐसे आ जाएगा और ये ब्लैक पोर्शन इस साइड में चला जाएगा, ये साइड में, राइट, और ये व्हाइट पोर्शन इस साइड में आ जाएगा। तो इसलिए answer option three is correct. ये पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि लेफ्ट अगेन ब्लैक पोर्शन जो है वो लेफ्ट साइड में, यहाँ पे राइट साइड में है, इसलिए वो आंसर आएगा, बाकी ऑप्शन नहीं हो सकते पॉसिबल। इसलिए answer answer option three is correct. Middle shape same है, कॉर्नर एलिमेंट्स मूव हो रहे हैं। So let's find out pattern. ये जो लाइन स्ट्रेट लाइन है वो इधर जा रही है, मतलब यहाँ कॉर्नर वाला एलिमेंट, इस कॉर्नर का एलिमेंट यहाँ जाता है, इस कॉर्नर का एलिमेंट यहाँ जाता है, एक्सचेंज करते हैं उनके साथ पोजीशन। ये रेक्टेंगल जो है वो यहाँ जाता है और सर्कल, ये सर्कल यहाँ आने के साथ साथ यहाँ पे एक न्यू एलिमेंट आ जाता है और वो एलिमेंट डिलीट हो जाता है वहाँ से। नाउ बी से सी की तरफ ये इक्वल्स टू साइन यहाँ पे गया, ये यहाँ पे गया, एक दूसरों के साथ पोजीशन एक्सचेंज किया इन लोगों ने यहाँ पे इस तरह से। नाउ दिस रेक्टेंगल हो गया and now this T shape, ये जो कॉर्नर वाला फ्लैट शेप बोल सकते हो आप कुछ भी, और वो यहाँ गया और ये आर्क जो था सी शेप वो यहाँ जाके यहाँ पे न्यू एलिमेंट है। सो दिस टाइम यहाँ पे न्यू एलिमेंट है। सी टू डी में square this side and this is this side. So ऊपर एक दूसरों के साथ एलिमेंट एक्सचेंज कर रहे हैं ये लोग पोजीशन, एंड यहाँ पे और यहाँ पे। सो एवरी टाइम यहाँ पे फर्स्ट सेम फर्स्ट पैटर्न जैसे आया है, जैसे ए से बी में हो रहा था वैसा ही पैटर्न यहाँ पे आया है। नाउ लेट्स सी, अब बी टू सी में जैसा था वैसा पैटर्न मिलता है या नहीं। स्क्वायर uh, यहाँ जाता है, डिलीट होके न्यू एलिमेंट आ रहा है, मतलब इस कॉर्नर में न्यू एलिमेंट आ रहा है। यहाँ के पोजीशन एक्सचेंज करना चाहिए, ये दोनों क्रॉस कॉर्नर में गया, क्रॉस कॉर्नर में and this rectangle this side, and ये स्क्वायर जो है यहाँ जाके यहाँ पे एक न्यू एलिमेंट आया है ट्रायंगल। सो ये इस ऑफ कोर्स सो ऐसे ही हो रहा है। नाउ अब जो हमारा ई टू रहेगा वो आंसर रहेगा वो पैटर्न वन। चार एलिमेंट्स है, uh, हम लोग दो दो एलिमेंट से कंपैरिजन करेंगे। जैसे ये इक्वल्स टू साइन यहाँ पे फर्स्ट प्लेस पे, यहाँ पे सेकंड प्लेस में, ये फर्स्ट प्लेस पे, सेकंड प्लेस पे, तो यहाँ फर्स्ट पे, और ये दोनों भी एक दूसरों के साथ पोजीशन एक्सचेंज कर रहे हैं। सो इसलिए टू टू एलिमेंट्स का कंपैरिजन करेंगे। पहले ये दोनों को देखते हैं। नाउ अभी ये वैसे की वैसे आया है, सिर्फ इन्होंने उनके साथ पोजीशन एक्सचेंज करी फर्स्ट प्लेस और सेकंड प्लेस ने, जबकि थर्ड और फोर्थ प्लेस ने पोजीशन तो चेंज करी है, एक्सचेंज करी है, साथ ही साथ उनकी वाटर इमेजेस भी हुई है, राइट। सो इनकी वाटर इमेजेस एंड एक्सचेंज हुआ, एक्सचेंज ऑफ प्लेसेस। इसमें सिर्फ एक्सचेंज ऑफ प्लेसेस हुआ है फर्स्ट ए टू बी में, ए से बी में फर्स्ट टू एलिमेंट्स का सिर्फ एक्सचेंज हुआ है, यहाँ पे वाटर इमेज और प्लस एक्सचेंज भी हुआ है, राइट। सो अब बी बी टू सी में कैसे हो रहा है? अब बी टू सी में वी कैन सी कि ये ब्लैक डॉट ऊपर है और सी, सी में फिगर में वो नीचे आया है। मतलब ये जो फर्स्ट टू एलिमेंट्स है, ये फर्स्ट टू एलिमेंट्स में उनका वाटर इमेज हो रहा है एंड पोजिशन एक्सचेंज हो रहा है फर्स्ट टू एलिमेंट्स का। सिमिलरली नेक्स्ट टू एलिमेंट का, now see next two element में ये नीचे है तो यहाँ पे सी में भी नीचे है, ये ऊपर है तो ये ऊपर है, राइट। सो इनका सिर्फ पोजीशन एक्सचेंज हो रहा है। अब पहले केस में फर्स्ट टू एलिमेंट्स का पोजीशन एक्सचेंज हुआ था और नेक्स्ट टू एलिमेंट्स का वाटर इमेज और एक्सचेंज हुआ था। अब बी टू सी में सिर्फ उनका पोजीशन, सिर्फ पोजीशन एक्सचेंज नहीं हुआ है, वाटर इमेज के साथ साथ पोजीशन एक्सचेंज हुआ है। अब लास्ट टू एलिमेंट्स का सिर्फ पोजीशन एक्सचेंज हुआ है। वी कैन सी ये एस ऊपर है तो यहाँ पे भी ऊपर ही है। तो यहाँ पे ये फर्स्ट एलिमेंट का मैं ऊपर लिख रही हूँ, फर्स्ट टू एलिमेंट्स का, और नेक्स्ट टू एलिमेंट्स का मैं यहाँ नीचे लिख रही हूँ। Now let's see C to D में कैसे हो रहा है। सी टू डी में ये पॉइंट नीचे ही है, पिन नीचे ही है और इक्वल्स टू साइन ऊपर ही है। इट मीन्स यहाँ पे सिर्फ उनका पोजीशन एक्सचेंज हो रहा है, राइट। ये फर्स्ट प्लेस का सेकंड पे जाता है, सेकंड का फर्स्ट पे आता है। एंड लास्ट टू का वाटर इमेज भी होना चाहिए और एक्सचेंज भी होना है, हो रहा है वैसे वाटर इमेज और एक्सचेंज भी हो रहा है। डी टू ई में अब वाटर इमेज होना चाहिए और एक्सचेंज, यस, ये जो नीचे पिन था वो ऊपर आ गया सर्कल शेप और ये इक्वल्स टू नीचे आ गया। सो वाटर इमेज भी हो रहा है और पोजीशन एक्सचेंज भी हो रहा है। एंड लास्ट टू का सिर्फ पोजीशन एक्सचेंज आना चाहिए। सो यस, ये सी शेप जो है वो ऊपर ही है और एस नीचे ही है, ऐसे ही हो रहा है। नाउ ई टू आंसर में सिर्फ पोजीशन एक्सचेंज चाहिए फर्स्ट टू एलिमेंट्स का और नेक्स्ट टू एलिमेंट्स का हमें चाहिए water image and exchange, right. So अब ये जो पिन है सर्कल वो ऊपर आना चाहिए। ऐसे फर्स्ट प्लेस में कौन सा पॉसिबल है, सेकंड पॉसिबल नहीं, थर्ड नहीं, फोर्थ नहीं, एक तो फर्स्ट या फिफ्थ पॉसिबल है। और सेकंड प्लेस पे इक्वल्स टू साइन आना चाहिए, that is down direction. So ये दोनों केस में पॉसिबल है, सो मे भी हो सकता है। नाउ अब ये जो दो नेक्स्ट टू एलिमेंट्स है उनकी वाटर इमेजेस आनी चाहिए, मतलब ये जो वाई सी शेप है कुछ इस तरह से दिखना चाहिए। तो ये फर्स्ट में नहीं पॉसिबल हो रहा है, वो फिफ्थ में पॉसिबल हो रहा है। एंड ये जो एस शेप है इसका वाटर इमेज होना चाहिए और ऊपर जाना चाहिए, हो रहा है वो। So it means answer option five is correct, बाकी सब ऑप्शंस रॉन्ग है। टू एलिमेंट से स्टार्ट है फिगर, फर्स्ट फिगर में टू क्रॉसेस है, नेक्स्ट फिगर में एक क्रॉस है और टू स्क्वायर्स है। इट मीन्स कि ये दोनों में से एक क्रॉस जो है वो डिलीट होता होगा, नेक्स्ट फिगर में कट हो जाता होगा और उसकी जगह पे दो स्क्वायर्स आते हैं। यहाँ पे भी दो क्रॉस से स्टार्ट हुआ था क्योंकि सो, और ये जो यहाँ का क्रॉस है वो एंटी क्लॉकवाइज में जाता होगा। ये हमारा अजम्पशन है फर्स्ट टू सेकंड के लिए वजह हिसाब से। Now let's compare B to C. अब बी टू सी में अगर अजम्पशन ऐसा है हमारा कि फिगर जो भी स्टार्टिंग के एलिमेंट्स है वो इस तरह से एंटी क्लॉकवाइज की तरफ मूव शिफ्ट हो रहे हैं एक एक प्लेस। तो पहले यहाँ पे आया तो नेक्स्ट में यहाँ पे आया, यस सी फिगर में वहाँ पे आया है, और ये क्रॉस यहाँ पे आ जाएगा इसके ऊपर यहाँ पे, एंड उसकी जगह पे अब दो एस न्यू एलिमेंट्स आए, राइट। सो यहाँ से न्यू एलिमेंट्स दो आ गए, ये स्क्वायर यहाँ पे चला गया, एक कट हो गया और एक क्रॉस आ गया। अब नेक्स्ट प्लेस में एक क्रॉस जो है वो यहाँ पे आया है, यहाँ पे स्क्वायर आ जाना चाहिए, यहाँ पे एस आना चाहिए, और ये दो न्यू एलिमेंट उसी तरह से हो रहा है। नाउ ये अब क्रॉस यहाँ पे, अ, नीचे आ गया बॉटम पे, तो इसलिए वो इधर शिफ्ट हो गया, क्रॉस स्क्वायर यहाँ पे आ गया, इसकी जगह आ गया एस, इसकी जगह आ गया एक कर्व, और यहाँ पे आ गए two triangles new, right. So next figure में हम देख पा रहे हैं कि इसी तरह से हो रहा है। नाउ अब ये क्रॉस जो है वो इस फिगर में यहाँ तक के पहुँच गया है, अब वो कैसे जाएगा? ऑब्वियसली वी आर अज्यूमिंग कि वो लेफ्ट एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा रहा है। सो नेक्स्ट एक्स जो है वो इस कॉर्नर में आना चाहिए, ये वाले कॉर्नर में यहाँ पे, यहाँ पे आना चाहिए। सो वो वहाँ पे अज्यूम किया, ये स्क्वायर यहाँ आना चाहिए, ये एस यहाँ आना चाहिए, एक आर्क यहाँ आना चाहिए, एक ट्रायंगल यहाँ पे आना चाहिए, और यहाँ पे कोई दो न्यू एलिमेंट आने चाहिए, राइट। लेट्स सी कि ये एक्स जो है वो कौन से कॉर्नर में है, यहाँ पे इक्वल्स टू है, so not possible, not possible, ये भी नहीं, ये पॉसिबल हो सकता है। आंसर ऑप्शन 4 नहीं है पॉसिबल, 5 भी नहीं, सो आंसर ऑप्शन 3। बाकी सारे एलिमेंट्स भी उसी तरह आ चुके हैं, और यहाँ पे दो new sign equals to sign आए, इसलिए answer option 3 is correct. 8 elements है, 8 एलिमेंट्स अलग-अलग डायरेक्शन में मूव हो रहे हैं। सो लेट्स फाइंड आउट। ये फर्स्ट एलिमेंट से स्टार्ट करेंगे। इस एलिमेंट में टी शेप जो है फर्स्ट यहाँ पे इस कॉर्नर का हमें नीचे दिख रहा है और कहीं नहीं दिख रहा है, राइट। सो यहाँ का एलिमेंट यहाँ जा रहा है, so we can show this way. Now circle जो है यहाँ से लास्ट में जा रहा है, सो ये यहाँ से नीचे आ रहा है। नाउ वाई, वाई वहीं पे है, बस इसके पहले पोजीशन पे गया है। सो थर्ड प्लेस का जो एलिमेंट है वो सेकंड प्लेस पे गया है, स्क्वायर जो फोर्थ प्लेस पे था वो थर्ड प्लेस पे आया है, राइट। नाउ इक्वल्स टू, ये इक्वल्स टू साइन जो था वो ऊपर गया है, यहाँ का एलिमेंट ऊपर गया है, ट्रायंगल उसके पहले मूव हुआ है, and then cross is also moving like this, और जो, अ, मून शेप जो है वो यहाँ का शेप वो ऊपर साइड में गया है, राइट। ये यहाँ का एलिमेंट ऊपर गया है, दैट्स इट। और इस तरह से हमें ये पैटर्न मिला है कि टू ट्रायंगल्स है, टू ट्रायंगल्स मूव हो रहा है, एक क्लॉकवाइज में और एक एंटी क्लॉकवाइज में, इस तरह से। अब let's compare B to C में कैसे हो रहा है। ये इक्वल्स टू साइन यहाँ पे गया है, we will show here only, equals to sign यहाँ गया है, वाई जो है यहाँ पे आया है, और स्क्वायर थर्ड प्लेस का स्क्वायर फर्स्ट प्लेस पे आया है सी में। Now you have to compare directly कि बी से सी में कैसे जा रहा है। तो बी का ये थर्ड प्लेस का जो एलिमेंट है यहाँ पे फर्स्ट में आया, और ये जो मून शेप का एलिमेंट है यहाँ पे सेकंड प्लेस पे आया, ये, ये वाला एलिमेंट यहाँ पे मूव हो रहा है। नाउ ये सारे एलिमेंट्स इस तरह से मूव हो रहे हैं, और ये ट्रायंगल अब देखेंगे, ट्रायंगल जो फर्स्ट प्लेस का है वो ऊपर गया है, यहाँ का एलिमेंट इस तरह से गया है, एंड देन क्रॉस बी से सी की तरफ क्रॉस अब इस डायरेक्शन में गया, यहाँ वाला एलिमेंट यहाँ पे गया है एंड then जो टी था वो यहाँ पे आया है एंड सर्कल ऊपर। ओके, सो ये इस तरह से दो ट्रायंगल फॉर्म हुए, एक इसमें से एक इस तरह से क्लॉकवाइज मूव हो रहा है और एक इस तरह से एंटी क्लॉकवाइज मूव आ रहा है। सो, दो अलग अलग पैटर्न हमें मिले हैं। Now let's compare C to D. C to D में ये ट्रायंगल फर्स्ट प्लेस का ट्रायंगल यहाँ पे थर्ड प्लेस पे दिख रहा है हमें डी में, और इक्वल्स टू जो है वो नेक्स्ट उसके गया है। नाउ फर्स्ट प्लेस का ट्रायंगल गया है थर्ड प्लेस के डी पे, फर्स्ट का थर्ड प्लेस के डी पे और इक्वल्स टू जो था वो फोर्थ प्लेस पे गया है एंड वाई इधर आया है एंड सर्कल इधर एक्सचेंज हुआ है एंड नीचे का टी ऊपर गया है, राइट। सो ये फर्स्ट पैटर्न जैसा ही हमें मिल रहा है और सी, सी टू डी में फर्स्ट पैटर्न था वैसे ही, और सी में जो स्क्वायर नीचे है वो ऊपर गया है, यहाँ का स्क्वायर ऊपर गया है एंड यहाँ से जो मून शेप था, मून शेप इस यहाँ सेकेंड पोजीशन से फर्स्ट पोजीशन पे आया, क्रॉस जो थर्ड पे था वो फर्स्ट पे आया है। सो इस तरह से सेम वैसे ही हमें ट्रायंगल मिले, सेम डायरेक्शन वाले ही मिले हैं। Now let's compare D to E. So we can name it now कि ये फर्स्ट पैटर्न है, ये सेकंड पैटर्न है, ये अगेन फर्स्ट आया तो ये सेकंड आना चाहिए। इस केस में सेकंड पैटर्न के लिए यहाँ का स्क्वायर जो है यहाँ पे गया है डी, डी से ई की तरफ, ये डी से ई की तरफ, सेकंड, फर्स्ट पोजीशन का सेकंड पे, सेकंड पोजीशन का थर्ड पे गया है एंड सर्कल जो था, जो थर्ड पोजीशन का सर्कल वो फर्स्ट पोजीशन पे आया है, फोर्थ का सेकंड पे आया है एंड ये यहाँ ये, ये चारों एलिमेंट हो गए। नाउ ये मून शेप जो है, यहाँ का मून शेप ये ऊपर की तरफ गया है, राइट। सो जस्ट आपको बहुत कॉन्सेंट्रेशन से आपको ये फाइंड आउट करना है कि किस तरह से शेप्स मूव हो रहा है। Once you get the pattern आप तुरंत वो अप्लाई कर सकते हो आपके फिगर में, राइट। सो ये हमें फिर से मिल गया वन। तो अब जो आंसर ऑप्शन रहेगा वो पैटर्न वन फॉलो करेगा। सो पैटर्न वन फॉलो करने के लिए इस केस में ये जो मून शेप है यहाँ नीचे जाना चाहिए, मुझे नीचे मिलना चाहिए थर्ड प्लेस पे। इस केस में थर्ड पे नहीं मिल रहा है सो इसे हम एलिमिनेट कर सकते हैं। यहाँ पे भी नहीं मिल रहा है, इसे भी एलिमिनेट कर सकते हैं। यहाँ पे थर्ड प्लेस पे, क्योंकि सी फर्स्ट पैटर्न में ये जो कॉर्नर का एलिमेंट रहता है वो मुझे यहाँ पे थर्ड प्लेस पे मिलना चाहिए, इसलिए that's why I am eliminating the every other option. So ये भी पॉसिबल नहीं है, ये हो सकता है और फिफ्थ भी पॉसिबल नहीं है, राइट। सो ये भी नहीं हो सकता है। नाउ लेट्स सी अब नेक्स्ट क्या हो सकता है एलिमेंट, आंसर ऑप्शन। अब ये एक, एक ही हमारा आंसर ऑप्शन करेक्ट आ रहा है फोर, सो उस हिसाब से ही बाकी के सब चेंज होने चाहिए जैसे हमने अज्यूम करे थे। नाउ ये मून आ गया थर्ड प्लेस पे एंड जो सेकंड प्लेस का यहाँ पे स्क्वायर था वो जाना चाहिए यहाँ पे, सो वो मिल रहा है हमें आंसर ऑप्शन फोर में। सो यहाँ का स्क्वायर जो है यहाँ मिल रहा है, ये वाई जो है यहाँ का वाई थर्ड प्लेस का वाई है वो हमें इधर मिलना चाहिए, right. Sorry we are applying first pattern, इसीलिए ये जो वाई है वो इधर आ गया एंड जो इक्वल्स टू साइन था वो भी इधर आ गया एंड ये, ये भी ऑप्शन से ट्रायंगल इधर साइड में मिला। यस एवरीथिंग इज पॉसिबल, जो भी हम लोगों ने सोचा था वैसे ही हो रहा है, सो इसलिए answer option four is correct.